नमस्कार भाई सबको। तो ये वीडियो अपनी Blu smart में joining के लिए है कि joining कैसे करें। तो joining है ना पूरी मतलब दिल्ली में दो जगह होती है अभी तक इसकी joining. एक तो होती है सोहना रोड पे और दूसरी होती है अपनी कापसहेड़ा। मैं कापसहेड़ा वाली भी गया था तो मैं उसके बारे में बताऊंगा आपने। तो आपको documents चाहिएंगे आधार कार्ड, पैन कार्ड, सबसे ज़रूरी है ड्राइविंग लाइसेंस पाँच साल पुराना है। अगर पाँच साल पुराना नहीं है ना तो जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है मेरे भाई, क्योंकि वो पाँच साल से नीचे वाले को नहीं लेते। और चौथा अपना बैंक की पासबुक, किसी भी चीज़ की फ़ोटोकॉपी ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, उनमें सब कुछ ओरिजिनल documents चाहिए और सीधा सिस्टम पर अपने अपडेट करते हैं। तो कापसहेड़ा चौबीस नंबर फा, फार्म में जाना है आपने, फन फूड के साथ में गली गई हुई है कापसहेड़ा में, और वो अंदर जाकर चौबीस नंबर फार्म है और उसमें अंदर जाओगे तो सबसे पहले वहाँ पे एक बोर्ड पे एक बार कोड दिखाई देगा और उस बार कोड को स्कैन करना अपने जो अपना गूगल के साथ में कैमरा होता है ना उससे, उसको उससे स्कैन करने के बाद में उस पर सर्च मारोगे तो वेबसाइट खुलेगी, तो उसमें एक फार्म निकलेगा, उसमें अपना नाम, अपने पिता का नाम और अपना मोबाइल नंबर जो कि <clears throat> आपके आधार कार्ड से लिंक है, और मोबाइल नंबर ज़रूर अपना आधार कार्ड से लिंक करवा लेना क्योंकि उसके बाद में ज़रूरत पड़ेगी। और भाई उसके थोड़ी देर बाद पाँच या दस मिनट पंद्रह मिनट बाद अगर भीड़ नहीं हुई तो, नहीं तो भीड़ काफ़ी होती है अपनी वहाँ पे, तो आपका नाम बोलेगा, अंदर जाना, अंदर जाकर एक सर बैठे होंगे, वे आपसे आपका documents चेक करेंगे और आपसे पूछे जाएंगे पांच सवाल, वो ट्रैफिक नियम के बारे में सवाल पूछे जाएंगे, पांच की पांच ट्रैफिक रूल आप बताओ, तो वो आपने उन तो बतानी है कि कोई ज़्यादा बड़ी बात ना, रेड लाइट का, जेब्रा क्रॉसिंग का, लेन ड्राइविंग का, स्पीड लिमिट का, सीट बेल्ट लगाओ, वर्दी में चलो, ये चीज़ चार पांच अपनी गिनवा देना। ज़्यादा ना होपलेस मत ना होना, मतलब घबराहट नहीं होनी चाहिए, अपना आराम से, क्योंकि वो कुछ वो हवाबाजी ना वहाँ पे इतना। उसके बाद में भेज देंगे आपने ड्राइविंग टेस्ट के लिए, और ड्राइविंग टेस्ट में वो सर बैठे बैठते हैं कंडक्टर साइड में और चार बंदे गाड़ी में बैठा लेंगे। आप तो वो सब तो एक बारी में बता देगा कि गाड़ी में कैसे चाबी लगेगी, कैसे ऑन होगी और कैसे वो चलेगी। <clears throat> तो जो गाड़ी मिलेगी आपने वो मिलेगी आपने एक्स आर मॉडल लेटेस्ट जो अभी लॉन्च हुई है गाड़ी इनकी। तो उसमें क्या सीन है कि उसमें गियर लीवर नहीं है। ये देखो, ये अपना गियर लीवर होता है ना ये गाड़ी में, दिखाई नहीं दे रहा, हाँ ये ऐसा नहीं है कि डी पे लगा दिया, आर पे लगा दिया, पी पे लगा दिया, वो वाला सीन नहीं है उसमें। उसमें एक वो मिलेगा अपना जैसे अपना एसी का टेम्परेचर वो नहीं करते हैं ऊपर नीचे मतलब टायर जैसा गोल सा घुमाने का तो वो मिलेगा। उसमें क्या सीन है अक, मैं बता देता हूँ किस तरह चलेगी गाड़ी। अंदर बैठोगे उसमें गाड़ी में मीटर में चाबी लगाओगे और सीधा ब्रेक पे पैर रख लेना, उसके बाद में डी पे लगाना और गाड़ी में मीटर में सामने रेडी लिखा हुआ आएगा। तो <clears throat> ready जब लिखा हुआ आ जाए ना गाड़ी में तो समझ लेना कि गाड़ी अब चलने के लिए अपने तैयार है। अपना ब्रेक पे तो पैर हटा के और अपना गाड़ी में धीरे धीरे करके चलाना। और गाड़ी को ना आराम से बीस तीस की स्पीड पे चलाना उधर गलियों में, और मोड़ों का ध्यान रखियो भाई अपने, नहीं तो वो फैल कर देगा, क्योंकि दुनिया भर के बालक आओ मड़ी सी चूक होते फैल है वहीं पे। ठीक है तो अपना जिस तरह अपना लाइसेंस का टेस्ट दिया था ना इंस्पेक्टर के साथ में बैठ के, वैसे ही देना है इन ठीक है, इस बात का ध्यान रखा ये मत ना सोचिए कि मैं इतना साल पुराना ड्राइवर हूँ और मैं जैसे वहाँ पर गाड़ी चलाऊँ अपनी, वैसे यहाँ पर चलाऊँगा तो कोई दिक्कत नहीं, ऐसा नहीं है। जो भी रूल है, बैठते सीट बेल्ट लगानी, ठीक है, मीटर ऑन करना, गाड़ी डी पर लगाना, उसके बाद में हैंड ब्रेक डाउन करना और फिर गाड़ी लेकर अपना चलना, ठीक है, और दोनों हाथ स्टेयरिंग पे, और उसके बाद वो भी पाँच सवाल पूछेगा तो उसको बता देना छोटे मोटे जो भी है, ठीक, वो अपने आप पास कर दिया। उसके बाद में तुमने भेज देंगे दोबारा तो उसे रूम में जिसमें वो documents चेक हुए थे, तो वहाँ पर वो आपके documents जो है वो सिस्टम पे चढ़ा हुआ है। documents सिस्टम पे चढ़ाने के बाद में वो आपसे पूछेगा, एक तो नॉमिनी का नाम बता देना, जो भी अपना नॉमिनी के बारे में अपना नाम चढ़वाना है अपने फैमिली के। दूसरा उसके बाद में वो आपने अगले दिन बुलाओगे, ठीक है, संडे की वहाँ पर छुट्टी होती है। और उसके बाद अगले दिन बोलेंगे आपने दस बजे की, दस बजे आपने आना है, आठ घंटे की आपकी क्लास है। उस क्लास में यही बताया जाएगा आपको कि गाड़ी कैसे चलती है, ठीक है, आपका वो स्लॉट कैसे भरा जाएगा, वीकली पेमेंट कैसे होती है, आपका कितना निकलेगा, मतलब सारा किस गाड़ी में कितना, जितनी तीन चार मॉडल की गाड़ी है तो सबका अलग अलग रेट है। किसी पर पैंतीस रुपये घंटा मिला, इसमें घंटे का हिसाब, किसी में चालीस मिला और किसी में मिला पचास, ठीक है भाई। वो सारा सब कुछ आपने थोड़ा समझा देंगे। और फिर शाम ने जैसे ही क्लास ख़त्म होगी उसके बाद में आपका होगा पेपर सौ नंबर का, उसमें तो पिचहत्तर नंबर लाने आपने ज़रूरी है। अगर पिचहत्तर नंबर आपके आ गए तो आप पास हैं, और आपने अगले दिन की ताई भेज देंगे, आपका वो बता देंगे कि हब कौन सा पड़ेगा, ठीक है। आपका अगर एड्रेस है जहाँ का, उसके आसपास का आपसे हब मांगा जाएगा, ठीक है। बाकी अपनी मर्जी से आप कोई सा भी ले लो, ठीक है। अगर जगह वहाँ पे खाली हुई तो आपने मिलेगा, अगर नहीं खाली हुई तो अपनी मर्जी से आप देंगे कि जी सब में जगह खाली है, उस यहाँ पे कुछ दिन चला लो अपना एक दो महीना, उसके बाद में अपने हिसाब से चेंज करवा लेना। हो जाता है चेंज, मोबाइल में एक ऐप आती है उससे सारा चेंज हो, हो जाता है। जो इनकी Blu smart driver app हैगी, उसी तो सारा कंट्रोल होगा, सारा सिस्टम। जो भाई पढ़ा लिखा फ़ोन चला लेना, उसकी तो तो काम है एक नंबर का। और जिस भाई ने नहीं आता इंग्लिश इंग्लिश नहीं, हिंदी में भी हो जाएगी वो, जिस भाई ने फ़ोन चलाना नहीं आता, उनमें दिक्कत पड़ेगी, क्योंकि मैं मैं वहाँ पर जब गया था, वहाँ पर ऐसे ऐसे बंदे मैंने मिले थे, अगर जिनने के मैं बेरा है ना पढ़ना लिखना आता ना और के मैं, ठीक है। तो उनकी ताई मुश्किल है भाई ये काम। Blu smart इसका नाम इसी लिए दिए गए, इसमें स्मार्ट तरीके से काम होगा और ये उन ड्राइवर ने रखेंगे जो कि इनका गाड़ी ढंग से चलाओगे और जो एक्सपीरियंस बंदे होंगे और जो एक्चुअल में जो है मेहनत करना अपना आए हैं, ठीक है, वे ही उन ड्राइवर ने रखेंगे, ना तो बड़ी सी गलती होती है ना, नौकरी तो बाहर निकाल देंगे, ठीक है भाई। इसका जो काम कर रहे हो उस भी जाओगे और जिस काम, इस काम में आए हो तो अड़े भी एकदम जाओगे, कोई नहीं है ले दोबारा मिल जाएगी नहीं, गाड़ी ठुकता है बाहर है सीधा, नौकरी तो बाहर, क्योंकि दुनिया लाग रही है लाइन में इस नौकरी के चक्कर में, ठीक है भाई। हर हर बुधवार ने शाम ने चार पाँच बजे तक पेमेंट आपकी आ जाएगी और हर शुक्रवार ने अगले हफ्ते के लिए स्लॉट भरा जाओगा रात के नौ बजे। और भी किसी भाई ने कुछ पूछना है तो भाई यो वीडियो अपलोड कर देता हूँ, करूँगा मैं यूट्यूब पे, उसके बाद में अपना कमेंट में मेरे तक बता दियो जो भी है। हाँ एक बात और, <clears throat> ये आपकी जब टेस्ट होगा ड्राइविंग टेस्ट, और आपने ये अगले दिन बुलाओगे क्लास के लिए, तो आपसे पुलिस वेरिफिकेशन मंगाओगे, तो वो अपनी करवा लियो। और पुलिस वेरिफिकेशन में मैंने भी दिक्कत आई थी, क्योंकि जब कैफ़े में जाओगे ना तो वो बोलेगा कि कंपनी का लेटर दो, तो ये Blu smart वाले लेटर तो कुछ देते नहीं है भाई, कैफ़े वैफे वाले तो दो तीन जगह चक्कर अपना काटने पड़ेंगे, ठीक है। उससे तो थोड़े बहुत पैसे फालतू दे दिए, चार सौ साढ़े चार सौ हद मार का पाँच सौ रुपये में पुलिस वेरिफिकेशन आपकी हो जाओगी, ठीक है। और आपके दो दिन तो ख़राब होने होने हैं, एक दिन के आपने पैसे मिल जाएंगे जिस दिन की आपकी क्लास हैगी, उसके पहले के तो आपने पैसे वैसे कुछ मिलेंगे नहीं, एक वर्दी मिल जाएगी जिस दिन ज्वाइनिंग करोगे। फिलहाल मैं अभी ज्वाइनिंग करने नहीं गया हूँ क्योंकि मैंने कुछ दिक्कत आ गई थी। अपने हिसाब से दो दिन आप क्लास लेके शाम में आपसे पूछा जाएगा कि ज्वाइनिंग आप कब से करोगे, तो उस हिसाब से अपना टाइम बता दीजिए, जिस तरह हम चार दिन में करेंगे, एक हफ्ते में करेंगे या डेढ़ हफ्ते में करेंगे, तो उस हिसाब से आपकी ज्वाइनिंग हो जाओगी, ठीक है भाई। और क्या मैं रह गया हो कुछ मेरे तो छूट गया हो बताना तो कमेंट कर दियो भाई, थारा भाई एक वीडियो और बना देगा इस चीज़ पे, ठीक है। और रही बात ओला उबर की, तो ओला ओला उबर के लिए मैं एक अलग तो वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। धन्यवाद भाई सारे ने।